Karan Johar का नाम Bollywood के फेमस फिल्म मेकर्स में आता है क्योंकि करण एक कमाल के डायरेक्टर होने के साथ साथ एक्टर, राइटर और होस्ट भी हैं। लेकिन इन सब के बावजूद करण का सबसे बड़ा टैलेंट अपने पापा के पैसों पर ऐश करने वाले स्टार किड्स को लॉन्च करने का ही है। करण उन एक्टर्स को बिल्कुल पसंद नहीं करते जिन्हें उन्होंने लॉन्च नहीं किया हो या फिर उनका कोई फिल्मी बैकग्राउंड ना हो। जी हाँ, ये वही हैं जिन्हें दुनिया आउटसाइडर्स के नाम से जानती है। और अगर कोई आउटसाइडर्स अपनी मेहनत और कमाल की एक्टिंग के दम पर Bollywood में टिक भी जाता है तो ये बात करण को फूटी आंख नहीं सुहाती, जिसके बाद वो अपने शो में उन स्टार किड्स को बुला बुला कर उन एक्टर्स की इतनी बेइज्जती करते हैं कि उनका जीना हराम हो जाता है।
Kapoor, Imran Khan, Sushant Singh Rajput.
Very hot. Extremely hot. Huh?
अपने शो में लोगों की भर भर कर बेइज्जती करने वाले करण को अपनी ही दवाई कड़वी लग रही है और अब वो इंस्टाग्राम पर स्टोरी लगाकर लोगों से ये कहते फिर रहे हैं कि उन्हें बुरा लगता है कि लोग उनकी बेइज्जती करते हैं। दरअसल सोनी टीवी पर एक कॉमेडी शो आता है जिसका नाम madness machayenge इंडिया को हंसाएंगे है। इस शो में कई कॉमेडियंस अलग अलग गेटअप और एक्ट करके लोगों को हंसाने का काम करते हैं, जिसके एक एक्ट का नाम कॉफी विद चूरन है, जो करण के शो koffee with karan से इंस्पायर्ड है। इसमें comedian ketan singh करण की मिमिक्री करते हैं,
<laughs> Look at you all grown up, huh?
How are you, darling?
I'm good. I'm good.
लेकिन अब करण को केतन का ये एक्ट अच्छा नहीं लगता। करण ने शो के लास्ट एपिसोड के बाद अपने इंस्टाग्राम पर एक लंबा चौड़ा पोस्ट लिखा और कहा कि मैं अपनी मां के साथ बैठकर टेलीविजन देख रहा था और मैंने एक प्रतिष्ठित चैनल पर एक रियलिटी कॉमेडी शो का प्रोमो देखा। एक कॉमिक बेहद खराब तरीके से मेरी नकल कर रहा था। मैं ट्रोल्स और अनजान लोगों से यही उम्मीद करता हूँ, लेकिन अब आपकी अपनी इंडस्ट्री किसी ऐसे व्यक्ति का अनादर कर सकती है जो पच्चीस सालों से ज्यादा वक्त से बिजनेस कर रहा है। ये इस वक्त के बारे में बहुत कुछ बताता है जिसमें हम रह रहे हैं। इससे मुझे गुस्सा नहीं आता, बस दुख होता है। लेकिन लगता है कि करण ने इंस्टाग्राम पर इतना सब कुछ लिखने से पहले अपनी फिल्म ऐ दिले मुश्किल नहीं देखी, जिसमें वो बड़ी बेशर्मी से Bollywood के एक लेजेंडरी सिंगर की बेइज्जती करते हैं। सिंगिंग की जीरो नॉलेज रखने वाले करण ने अपनी फिल्मों में एक ऐसा सीन रखा था जिसमें अनुष्का शर्मा का कैरेक्टर Bollywood की सबसे बेस्ट सिंगर रहे मोहम्मद रफी के बारे में ये कहती हैं कि मोहम्मद रफी गाते कम और रोते ज्यादा थे। इसके अलावा करण को अपनी बेइज्जती का रोना दुनिया के सामने रोने से पहले अपने शो कॉफी विद करण के लिए अपने कारनामे याद कर लेना चाहिए कि कैसे वो सुशांत सिंह राजपूत की खुलेआम बेइज्जती करते थे और कैसे उन्होंने सुशांत को Bollywood से बाहर निकलवाने के लिए उनके साथ काम करने वाले एक्टर्स को ही उनके खिलाफ करना शुरू कर दिया था। यहाँ तक कि Bollywood में करण ही वो पहले फिल्म मेकर थे जिन्होंने सुशांत पर बैन लगाया था। साथ ही अपने दोस्तों से भी कहकर उसे उनकी फिल्मों से बाहर निकलवाना शुरू कर दिया था। अब ऐसा नहीं है कि करण को सिर्फ सुशांत से ही प्रॉब्लम थी, बल्कि उन्होंने Bollywood में काम करने वाले सभी आउटसाइडर से प्रॉब्लम रही है, फिर चाहे वो कंगना रनौत हो या फिर कार्तिक आर्यन। सबको ये बात पता है कि कार्तिक आर्यन ने आज जो कुछ भी कमाया है वो उन्होंने खुद अपने दम पर कमाया है।
एक वक्त था जब सोनू के टीटू की स्वीटी की रिलीज के बाद हर किसी की जुबान पर सिर्फ कार्तिक आर्यन का ही नाम था। इसके बाद कार्तिक आर्यन ने लुका छिपी, पति पत्नी और वो और भूल भुलैया टू जैसी फिल्मों में काम किया। इसी बीच karan johar ने कार्तिक को अपनी फिल्म दोस्ताना टू भी ऑफर की, जिसे कार्तिक ने एक्सेप्ट भी कर लिया। कुछ दिनों बाद ही न्यूज आई कि करण ने कार्तिक को दोस्ताना से निकाल दिया और अब वो एक नए स्टार के साथ फिल्म बनाने वाले हैं। दोस्ताना टू को साइन करते वक्त कार्तिक के हाथ में कई बड़ी फिल्में थीं, लेकिन जैसे ही करण से उनकी दुश्मनी हुई उसके बाद एक एक करके कार्तिक को बड़ी फिल्मों से बिना किसी रीजन से निकाल दिया गया। यहाँ तक कि संजय लीला भंसाली, जो कार्तिक के साथ एक बड़ी फिल्म प्लान कर रहे थे, उन्होंने भी उस फिल्म को तुरंत बंद कर दिया। एक वक्त तो ऐसा आया कि Bollywood में कोई भी बड़ा डायरेक्टर, प्रोड्यूसर उनके साथ काम नहीं करना चाहता था। यहाँ तक कि उनकी फिल्मों की हीरोइन ने भी उनके साथ काम करने से इनकार करना शुरू कर दिया, जिसकी वजह से कार्तिक को कम बजट वाली फिल्मों में काम करना पड़ा। हालांकि ऐसे हालातों में भी कार्तिक ने फ्रेडी और धमाका जैसी फिल्मों में काम किया, लेकिन जब कार्तिक को लगने लगा कि करण से दुश्मनी करके वो ज्यादा दिन तक Bollywood में नहीं टिक पाएंगे, ऐसे में कार्तिक ने करण से समझौता करना ही सही समझा, जिसके बाद कार्तिक को फिर से बड़ी फिल्में मिलना शुरू हो गई, जो ये दिखाता है कि Bollywood किसी माफिया गैंग की तरह काम करता है, जिसके बॉस karan johar हैं, क्योंकि कोई भी करण से लड़ाई करने के बाद Bollywood में काम नहीं कर पाया है, फिर चाहे वो प्रियंका चोपड़ा ही क्यों ना हो। प्रियंका ने करण की फिल्म दोस्ताना में काम किया था, लेकिन बहुत कम लोग ये जानते हैं कि इस फिल्म के लिए प्रियंका करण की पहली पसंद नहीं थी, बल्कि वो इसमें पहले ऐश्वर्या को लेना चाहते थे, लेकिन ऐश्वर्या के मना करने के बाद इसमें प्रियंका को लिया गया। हालांकि इस फिल्म के बाद प्रियंका और करण एक दूसरे के दुश्मन बन गए थे। दरअसल ये सब दो हज़ार बारह के आसपास शुरू हुआ था, जब हर कहीं प्रियंका और शाहरुख के अफेयर के चर्चे थे, जिसकी वजह से शाहरुख और उनकी वाइफ गौरी के बीच लड़ाई होना शुरू हो गया था। तब करण ने प्रियंका को एस आर के की लाइफ से निकालने का जिम्मा लिया, जिसके बाद उन्होंने प्रियंका को Bollywood में बैन कर दिया, जिसकी वजह से प्रियंका को फिल्में मिलना ही बंद हो गया। जिसके बाद उन्होंने Bollywood छोड़कर ही जाने का फैसला लिया और अपना सब कुछ छोड़कर हॉलीवुड चले गए। लेकिन इसके बाद भी करण को ये लगता है कि वो दूध के धुले हैं और लोगों को सिर्फ इसलिए उनकी बेइज्जती नहीं करनी चाहिए, क्योंकि अगर उन्हें गुस्सा आ जाए तो वो लोगों को इंडस्ट्री से बाहर करवा देंगे। वेल, आज के लिए बस इतना ही। आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताएं।